नमस्कार दोस्तों, bollywood एक तरफ बॉयकॉट का दंश झेल रहा है, वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी देश में पंडित हैं, भविष्यवक्ता हैं, जो कि ये कहते हैं कि bollywood के अच्छे दिन आने वाले हैं। जबकि हम लगातार देख रहे हैं पिछले कुछ समय से कि bollywood के कितने बुरे दिन चल रहे हैं। जब से सुशांत सिंह राजपूत इस दुनिया से गए हैं, उस वक्त से ही bollywood बॉयकॉट झेल रहा है। और ये कहा जाता है कि एक अच्छा इंसान जब दुनिया से जाता है तो वो बहुत सारे मैसेज दे करके जाता है, और वो सबसे बड़ा मैसेज था कि bollywood ने जिस प्रकार से सुशांत सिंह राजपूत के साथ व्यवहार किया तो इसका श्राप bollywood को झेलना पड़ रहा है। और bollywood लगातार इस मामले में अपनी जो कमजोरियां हैं उसको हम देख रहे हैं। दूसरी तरफ साउथ इंडस्ट्रीज की फिल्में काफ़ी अच्छी चल रही हैं, लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर आई है और बड़ी खबर ये आई है कि शाहरुख खान की एक नई मूवी आने वाली है पठान। और पठान के बारे में एक बड़े ज्योतिष हैं, ज्योतिष पंडित जगन्नाथ गुरुजी, इन्होंने शाहरुख खान की फिल्म पठान के बारे में कहा है कि बहुत बड़ी सुपर डुपर हिट होने वाली है पठान और ये सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। अब ये जानने के बाद से ही जो ट्रेड पंडित हैं उनके होश उड़ चुके हैं, क्योंकि bollywood आजकल बहुत ही ज़्यादा गर्त में जा चुका है। और इस हालात में ये कहना कि ये फिल्म काफ़ी अच्छी चलेगी, कहीं ना कहीं एक चैलेंज बन गया है। एक तरफ सुशांत सिंह राजपूत के फैंस हैं और दूसरी तरफ ये bollywood के पंडित हैं जो ये कह रहे हैं कि पठान फिल्म काफ़ी ज़्यादा सुपर हिट साबित होगी। और चर्चा तो आजकल लगातार बना हुआ है पठान फिल्म को लेकर के। जो शाहरुख के जो फैंस हैं उनको काफ़ी दिनों से इंतज़ार है कि पठान फिल्म आए और उसको वो सुपर हिट करे। वैसे इस फिल्म को लेकर के रोज़ाना नए नए अपडेट्स आ रहे हैं। इस फिल्म में bollywood के शाहरुख खान के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि एक्टर और प्रोड्यूसर जॉन इब्राहिम और एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण भी नज़र आने वाले हैं। अब शाहरुख खान की फिल्म की जो लेकर के ये जो नया जो बात सामने आई है कि काफ़ी ज़्यादा सुपर डुपर हिट होने वाली है, जिसने कई ट्रेंड पंडितों को हिला करके रख दिया है, क्योंकि उनका ये मानना है कि शाहरुख खान के दिन ख़त्म हो चुके हैं और शाहरुख खान की फिल्में नहीं कुछ कर पाएगी। अब समय के साथ हम देखेंगे कि आखिर होता क्या है, शाहरुख खान चलते हैं या शाहरुख खान चले जाते हैं, ये तो समय बताएगा, क्योंकि bollywood की लड़ाई काफ़ी गंभीर हो चुकी है। और जो सुशांत के फैंस हैं उन्होंने जो एक नारा दिया है कि bollywood का बॉयकॉट होना चाहिए, वो काफ़ी सफल हो चुका है और पिछले दो साल से लगभग सफलता के हम कई ऐसे अध्याय देख चुके हैं कि कितनी बड़ी-बड़ी बजट की फिल्में बुरी तरीके से फ्लॉप हो चुकी है, वहीं दूसरी तरफ साउथ की फिल्में कितने ज़्यादा सुपरहिट हो रही हैं। अब पठान को लेकर के इंतज़ार है, तो पठान के लिए हम बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको पता ही है कि आखिर करना क्या है। जय हिंद, जय भारत।